दोस्तों welcome to our YouTube channel. मैं अमन फिर से एक इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ sem 2 2023-27 सेशन वाले स्टूडेंट के लिए जिनका एमजे पेपर पॉलिटिकल साइंस है। I hope यह क्लास आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा और मैं बता दूं यह क्वेश्चन हर एग्जाम में आता है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को अच्छी तरह से देखेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद हमें नहीं लगता है कि आप लोगों को फिर से पढ़ना पड़ेगा। अगर फिर से पढ़ना ही पड़ जाएगा तो फ्री में पीडीएफ टेलीग्राम में या तो व्हाट्सएप ग्रुप में अपलोडेड है, आप लोग वहां से ज्वाइन होकर प्राप्त कर सकते हैं। मैं आप लोगों की सारी समस्याओं को दूर करने के लिए वीडियो बनाता हूं, ठीक है। चलो सबसे पहले आज का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लो। परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा दें एवं इसकी विशेषताओं को व्याख्या करें। मैं बता दूं, मैं अभी दृष्टि में ऑफलाइन क्लास कर रहा हूं और आप लोगों के डिमांड पे मैं वीडियो बनाता हूं, मैं अपना टाइम निकाल कर। इसलिए आप लोगों का काम ये होगा कि आप सभी स्टूडेंट तक शेयर कीजिए ताकि सबका हेल्प हो सके, ठीक है। चलिए आज का आंसर का मैं शुरुआत करूंगा परिचय से। देखो इजी वे में परिचय किस तरह से दिया जाता है, ध्यान में रखिएगा कि परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान को, ठीक है, परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान को अंग्रेजी में हम लोग ट्रेडिशनल पॉलिटिकल साइंस कहते हैं, ठीक है, और इसे ही आदर्शवादी दृष्टिकोण भी कहते हैं। ये भी याद रखना है, ट्रेडिशनल पॉलिटिकल साइंस के साथ इसे आदर्शवादी दृष्टिकोण भी कहते हैं। मतलब पुराना बात करते हैं, पुराना चीज़ों की बात करते हैं हम लोग, है ना, जो हमें हमें पीढ़ी दर पीढ़ी दर मिलता है उसका भी हम लोग बात करते हैं, ठीक है। चलिए, और यह राजनीतिक अध्ययन की वह शाखा है जो राजनीतिक गतिविधियों, संस्थाओं और प्रक्रियाओं और विचारों के अध्ययन पर आधारित है, ठीक है। ये मतलब आपके राजनीतिक गतिविधि, संस्थाएं, प्रक्रियाओं पर क्या होता है, आधारित होता है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, हर चीज़ समझ में आ जाएगा। आगे देखिए, परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान समाज, ठीक है, राज्य और राजनीतिक तंत्रों के आदर्श और मानक पहलुओं पर ध्यान केंद्रित रखता है। मतलब जो मेन चीज़ होता है समाज में, राज्य में, इनके आदेश, राजनीतिक दर्शन में, आदर्श में, जो भी मेन चीज़ होता है उस पर ये ध्यान रखते हैं, ठीक है। चलिए इनका एक परिभाषा भी देख लेते हैं भाई। परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान राजनीतिक संस्थाओं और उनके कार्यों के अध्ययन में आदर्शवादी आदर्शवादी दार्शनिक और नैतिक दृष्टिकोण को अपनाता है, ठीक है। आदर्शवादी, दार्शनिक और नैतिक दृष्टिकोण को क्या करता है, अपनाता है, ठीक है। ये इनका परिभाषा हो गया। अब देखते हैं परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान की विशेषताएं। हर एक बात को ध्यान से सुनिए, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए, सामाजिक संस्थाओं और ध्यान केंद्रित करता है, संस्थाओं पर ध्यान केंद्रित करता है। देखिए यह राज्य सरकार, संविधान, न्यायपालिका और विधायिका जैसे संस्थाओं के स्वरूप और उनके कार्यों पर ध्यान पर जोर देता है, मतलब उसके कार्य करने के ध्यान पर जोर देता है। दूसरा देखिए, आदर्शवादी दृष्टिकोण। खाली सुनिए, एक एक बात इतना इजी लैंग्वेज में लिखे कि हमको समझाना ना पड़े, ठीक है, इसलिए मैं इतना रिसर्च करके वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। चलिए देखिए, खाली आप सुनते चलिए। परंपरावादी दृष्टिकोण राजनीतिक विज्ञान को एक आदर्श राज, आदर्श मतलब आइडियल, और समाज की स्थापना का साधन मानता है। इसमें यह विचार किया जाता है कि राजनीति का उद्देश्य नैतिकता और न्याय की स्थापना करना, मतलब राजनीति जो होगा वो नैतिकता और न्याय पर स्थापना करना होगा, ठीक है। आगे देखिए, दार्शनिक आधार क्या है भाई? यह एक दृष्टिकोण राजनीतिक अध्ययन में दर्शन शास्त्र का उपयोग करता है, जैसे प्लेटो और अरस्तु जैसे विचारकों की सोच परंपरावादी दृष्टिकोण का मुख्य आधार है। जैसे प्लेटो अरस्तु जैसे विचारक जो थे हमारे, वो परंपरावादी दृष्टिकोण को रखते थे, ठीक है। अरस्तु के शिष्य थे प्लेटो, ठीक है। चलिए आगे देखिए, इतिहास पर जोर देता है। देखिए, परंपरावादी दृष्टिकोण ऐतिहासिक पद्धति पर विशेष महत्व रखता है, मतलब पुराना चीज़ों पे, ठीक है, जिसमें अतीत के अनुभवों और घटनाओं के आधार पर राजनीतिक संस्थाओं का विश्लेषण किया जाता है। विश्लेषण मतलब ये कैसे कार्य कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस पे विशेष ध्यान रखा जाता है, ठीक है। केवल सुनिए आप लोग ईयरफोन लगा, सब याद हो जाएगा। अगर नहीं याद होगा तो पीडीएफ पढ़ लो एक बार, ठीक है। देखो, मूल आधारित अध्ययन, परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान राजनीतिक को केवल तथ्यों के अध्ययन तक सीमित नहीं रखता है, बल्कि मूल्य और नैतिकता को भी शामिल करता है, ठीक है। आगे देखते हैं, आलोचनात्मक दृष्टिकोण का अभाव। इस दृष्टिकोण में राजनीतिक संस्थाओं और प्रक्रियाओं की आलोचना के बजाय उनके आदर्श स्वरूप स्थापित करने का प्रयास करता है। मतलब भाई आलोचना नहीं करता है, इसका आदर्श स्वरूप स्थापित करता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे मानव स्वभाव का अध्ययन। यह दृष्टिकोण मानव स्वभाव और उसकी राजनीतिक गतिविधियों को समझने में भी रुचि रखता है। तो उसकी राजनीतिक गतिविधि जो होगा उसको भी समझने का क्या रखेगा, रुचि रखता है। तो ये हो गया इनका विशेषताएं। अब देखते हैं इसकी कुछ सीमाएं, लिमिटेशन है, ज़्यादा ज़्यादा दूर तक नहीं, कुछ लिमिटेशन है। तो पहला है वैज्ञानिकता का अभाव। इसमें साइंस थोड़ा कम होता है, इसलिए इस दृष्टिकोण को वैज्ञानिक और तथ्यों पर आधारित अध्ययन की कमी माना जाता है। दूसरा देखिए, व्यवहारिक राजनीतिक से दूरी। परंपरावादी दृष्टिकोण वास्तविक राजनीतिक गतिविधियों और व्यवहार से अधिक नैतिक आदर्शों पर केंद्रित रहता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आलोचनाओं का अभाव। अभी जस्ट बोले थे, यह दृष्टिकोण राजनीतिक संस्थाओं की कमियों और समस्याओं को उजागर नहीं करता। जब उजागर ही नहीं करेगा, कोई समस्याओं को रिवील नहीं करेगा, तो प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगा भाई, हम लोग आगे बढ़ेंगे कैसे, है ना? जब हम गलती करते हैं तो आगे सीखते हैं, वही चीज़ का बात कर रहा है। कुछ कोई हार्ड लैंग्वेज में लिख नहीं रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको हर चीज़ समझ में आ जाए। ये भाई मेरा अनुभव है और प्लस दृष्टि का देन है, ताकि मैं सीख सका और मैं आप लोगों को सिखाने के लिए तत्पर हूँ। प्लस मैं अपना कीमती समय निकाल कर आप लोगों को दे रहा हूँ, तो आपसे उम्मीद ये होगा कि आप सभी स्टूडेंट तक शेयर कीजिए ताकि सबका हेल्प हो सके। सामाजिक यथार्थ की अनदेखी, यह दृष्टिकोण समाज के बदलते आर्थिक और सामाजिक पहलुओं को नज़रअंदाज करता है, ठीक है। आगे देखिए निष्कर्ष, परंपरावादी राजनीतिक विज्ञान राजनीतिक संस्थाओं, आदर्शों और प्रक्रियाओं के दार्शनिक और ऐतिहासिक विश्लेषण पर आधारित है। हालांकि इसकी सीमाओं के बावजूद यह आज भी राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन में आधारभूत महत्व रखता है। इतना लिखिए, आपको देखिए बीस नंबर नहीं मिलता तो फिर मेरे को आके कमेंट कीजिएगा, ठीक है। हर चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ गया दूसरा बार वीडियो देखिए, फिर भी नहीं समझ में आता है तो पीडीएफ पढ़ लीजिए। आई होप ये सारी चीज़ आप लोगों को समझ में आ जाएगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।